राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आपका Nisha ji ka kitchen में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। आज हम बनाने जा रहे हैं moonsoon special aalu के snacks. तो देखिए, तीन बॉयल आलू ले लिए हैं मैंने और इनको बारीक वाली साइड कद्दूकस कर लेंगे। ये देखिए, कद्दूकस हो चुके हैं। तो चलिए अब इसमें मिलाते हैं स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर। इसमें ज़्यादा मसाले नहीं जाएंगे दोस्तों, सिंपल सी रेसिपी है और सिंपल ही मसाले जाएंगे। अब डालेंगे अरारोट, दो से तीन चम्मच अरारोट के डालेंगे। बहुत ही टेस्टी snacks बनते हैं दोस्तों, आप भी ज़रूर ट्राई करना। अब डालेंगे एक चम्मच कुकिंग ऑयल और अच्छे से सबको मिक्स कर लेंगे। देखिए, अच्छे से मिक्स करके इसका एक डो बना लेंगे। तो देखिए, डो हमारा बन चुका है। अब इसकी छोटी-छोटी लोइयां तोड़ लेंगे और हाथों की मदद से ऐसे गोल आकार देते हुए चपटा कर लेंगे थोड़ा। और अब चाकू की मदद से इस पे एक डिज़ाइन बनाएंगे ताकि ये देखने में भी सुंदर लगे। देखिए, इस तरह से बना लेंगे सभी। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। इसी तरह से सारे snacks को तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों, मेरी रेसिपी आपको कैसी लग रही है प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। देखिए, इसी तरह से सभी बना लेंगे। बहुत ही सिंपल और आसान है इसे बनाना, आप भी ज़रूर बनाना और चाय के साथ इंजॉय करना इस टेस्टी से snacks को। तो चलिए देखिए, सभी बन चुके हैं। अब फ्राई कर लेते हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका है, अब डाल देंगे। तो देखिए, अलट पलट करते हुए इसे पका लेंगे, अच्छे से फ्राई कर लेंगे गोल्डन ब्राउन कलर आने तक अच्छे, ताकि ये क्रिस्पी हो जाएं। ऊपर से क्रिस्पी होंगे और अंदर से सॉफ्ट होंगे। ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो देखिए, दोनों तरफ से अच्छा कलर आ गया है। अब इसे निकाल लेते हैं। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। तो चलिए अब निकाल लेते हैं इसे।
दोस्तों, मुझे कमेंट ज़रूर करके बताना कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लग रही है, क्योंकि मुझे आपके कमेंट का बड़ी बेसब्री से इंतज़ार रहता है और आपके कमेंट पढ़ के मुझे बहुत अच्छा लगता है और आपके कमेंट मुझे काफ़ी मोटिवेट करते हैं। तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर किया कीजिए। तो चलिए दूसरा बैच भी डाल देते हैं कढ़ाई में। इसे भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है, कितने सुंदर लग रहे हैं देखने में ही। चलिए इन्हें भी निकाल लेते हैं। सर्व कर लेते हैं अब। तो देखिए बनकर तैयार हैं हमारे टेस्टी से आलू के snacks. काफ़ी गर्म है, मुझसे पकड़े भी नहीं जा रहे हैं। तो देखिए तोड़ के बताती हूँ आपको कितने अच्छे बने हैं। तो इसे टमाटो केचप के साथ इंजॉय कीजिए। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। तो चलिए मिलते हैं कल एक नई रेसिपी के साथ।